Samastipur में सात घंटे के अंदर हुए Double Murder ने लोगों को हिलाकर रख दिया है। मामला नेशनल हाईवे थाना बंगड़ा के रहीमाबाद वार्ड चार का है, जहां अपराधियों ने घर से बुलाकर एक शख्स की गोली मारकर हत्या कर दी। मृतक की पहचान लालबाबू राय के रूप में हुई है। इस मामले में अभी पुलिस ने एफ आई आर दर्ज भी नहीं की थी कि घटना के सात घंटे बाद ही दो बाइक सवार अज्ञात अपराधियों ने घर के बाहर टहल रहे रजवा पंचायत के मुखिया के भतीजे को गोली मारकर फरार हो गए, जहां अस्पताल ले जाने के दौरान युवक की मौत हो गई। महज कुछ ही घंटे के अंदर दो हत्याओं की इन घटनाओं से लोगों में आक्रोश है, जिसका सामना मौके पर पहुंची पुलिस को करना पड़ा। ग्रामीणों और परिजनों ने पोस्टमार्टम कराने से इनकार कर दिया। परिजन की मांग है कि जब तक अपराधी की गिरफ्तारी नहीं हो जाती तब तक शव का पोस्टमार्टम नहीं कराया जाएगा।
नौ बज के लगभग पैंतीस चालीस मिनट में हम भी घर ही पे थे। ये लड़का मेरे घर के ठीक सामने है, मेरा भतीजा है, मुखिया है वहाँ का, समझा, और खाना खा के निकल के रोड पे टहल रहा था। इसी बीच दो दो मोटरसाइकिल साइकिल आई, अपाची और एक पल्सर। और जब ये जा रहा था तो वहीं से गाड़ी टर्न हुई और इसको गोली मारा। जब तक हम लोग दौड़े दौड़े तब तक वो भाग चले।
कितने की संख्या में थे अपराधी?
दो मोटरसाइकिल पे थे, चार चार थे, पाँच थे, ठीक थे।
कितनी कितने गोली चली होगी कुछ?
एक गोली चली जो सीने में उसके लगी।
वहीं इस मामले में Samastipur का कहना है कि पुरानी रंजिश के तहत युवक की हत्या की गई है। लगभग दो साल पहले मृतक के बड़ा भाई की भी गोली मारकर हत्या की गई थी। पुलिस का कहना है कि इस मामले का आरोपी कुछ समय पहले ही जेल से छूटकर बाहर आया है। फिलहाल अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है।
की हत्या की गई है। इसमें जो बंगरा थाना क्षेत्र के अंतर्गत हुई है, जिसमें एक अपराधी गुट है जो पूर्व में भी अपराध किया था, हत्या किया था, वो पुनः इसी दोनों घटना में शामिल है और उसको पहचान कर ली गई है। उसकी गिरफ्तारी के लिए टीम बना के छापेमारी आसपास में की जा रही है। घटना करने के कारण उस अपराधी के द्वारा भी स्पष्ट नहीं हो रहा है उसने ऐसा क्या किस कारण से किया है। संभवतः किसी पुराने विवाद को निपटाने के लिए इस तरह से उसने घटना को किया है, जिसमें जो दूसरी घटना में जो जो घटना हुई है, संभवतः उसकी जानकारी होने के कारण उसने इस तरह से इस घटना को अंजाम दिया है। पुलिस की टीम बना के छापेमारी की जा रही है।
पूर्व में भी इस परिवार में एक हत्या हो चुकी है कुछ साल पहले।
हाँ, उसमें पुनः यही अभियुक्त जो है उसका नाम आया था, वो जेल से छूट के अभी बाहर आया था कुछ दिन पहले, फिर उसने इस घटना को कारित किया।
वहीं शाहपुर पटोरी थाना क्षेत्र के चांदपुर धमौन में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों में जमकर गोलीबारी हुई। गोलीबारी में एक महिला की मौत हो गई। मृतक महिला की पहचान रजिया देवी के रूप में हुई है। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने इस मामले में शामिल दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं शव को पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है।
चलाते हुए कोई देखे थे कि नहीं? पहचानते हैं कि नहीं? गोली चला क्या क्या नाम हुआ
हाँ, पहचानते हैं, हम सबको पहचानते हैं। उसका नाम है, देखिए, जो ये रोहिन राय है सो बैनाथ राय, दोनों हाँ, और उसका बेटा जो है सो भूषण, और भूषण के अमरनाथ अमरनाथ राय है सो, आ, उसके बाद में सियाराम राय, और सियाराम राय का बेटा है वो जो है राइफल लिए हुए था, उसका नाम है गौरव कुमार।
हम्म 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 थाना पकड़ा है कि नहीं?
नहीं नहीं पकड़ा है उसको, भाग गया, वो भी निकल गया है।
सब निकल गया, एक भी।
सब एक भी है ये नहीं है घर में, सब सब छोड़ के यहाँ से भाग गया।
वहीं Samastipur के साथ साथ पूरे सूबे में बढ़ते अपराध को लेकर आर जे डी के प्रदेश महासचिव फैजुर रहमान फैज ने कहा कि सरकार अपराधियों के सामने नतमस्तक है।
तौर पे ये जो सरकार है ये अपराधियों के सामने नतमस्तक हो चुकी है और बताना पड़ेगा, सुशील मोदी जी को बताना पड़ेगा, क्योंकि अपराधियों के साथ उनकी बात होती है, वो अपराधियों के सामने हाथ जोड़ करके आग्रह करते हैं, तो वो फिर से आग्रह करें, अपराधियों के साथ हाथ जोड़ें, उनकी परिक्रमा करें, बताएं, क्योंकि बिहार और बिहार के लोग अभी सहमे हुए हैं, खतरे में हैं। तो आना चाहिए सुशील मोदी जी को, बताना चाहिए कौन लोग हैं, किनके हाथ को उन्होंने जोड़ा था, शांति के लिए किनसे अपील किया था उन्होंने, तो फिर आए अपील करें, क्योंकि उन्हीं की बात समझेंगे अपराधी, और तो किसी की बात समझ नहीं रहे, न थाना की बात समझ रहे हैं, न पुलिस की बात समझ रहे हैं, न मुख्यमंत्री की बात समझ रहे हैं, मुख्यमंत्री की बात भी नहीं समझ रहे हैं। ये सारे लोग अब तो सुशील मोदी की बात समझ रहे हैं। तो अपराधी खासतौर से विशेषकर अपराधी जो है उन्हीं की ज़बान को समझते हैं। तो मैं आग्रह करूंगा बिहार के उप मुख्यमंत्री से कि वो सामने आए और कम से कम बिहार के लोगों को अमन और चैन से रहने के लिए उन अपराधियों के सामने फिर नतमस्तक हो जाएं और कहें कि हमें भाई हमारे अवाम।
बता दें कि बिहार में अपराध का ग्राफ तेजी से बढ़ा है। तमाम सख्ती के बाद भी अपराधी हत्या और दुष्कर्म की कई घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं और पुलिस इनके सामने बेबस और लाचार दिखाई दे रही है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Samastipur से राजकिशोर की रिपोर्ट।